इस वीडियो में हम इंडियन रेलवे में यूज़ होने वाले 3 Phase Locomotive के इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स के बारे में जानेंगे। देखेंगे कि एक electric locomotive में कौन कौन से कंपोनेंट्स होते हैं और वो क्या काम करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कौशल, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। हम सभी ने दोस्तों कभी ना कभी इंडियन ट्रेन में जर्नी जरूर से की होगी और हम सभी जानते हैं कि एक रेलगाड़ी को उसके आगे लगा लोकोमोटिव, जिसको कि हम इंजन बोलते हैं, वही उसको आगे लेके जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोगों ने इलेक्ट्रिक इंजन को ज़रूर से देखा होगा और इनको हम एक चलती फिरती मशीन बोलते हैं, क्योंकि इनके अंदर दोस्तों बहुत सारे इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स होते हैं, बहुत सारी मशीनें होती हैं। अब यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं एक 3 Phase Locomotive के मशीन रूम का लेआउट है। अब देखिए मशीन रूम से आप कंफ्यूज मत होइएगा, लोकोमोटिव के अंदर जिस कंपार्टमेंट में दोस्तों सारे कंपोनेंट लगे होते हैं उसको हम मशीन रूम बोलते हैं। तो ये एक 3 Phase Locomotive का मशीन रूम का लेआउट है, जहाँ पर आप देख सकते हैं सभी कंपोनेंट्स ब्लॉक्स के रूप में यहाँ पर दिखाए गए हैं, या फिर आप ऐसा भी बोल सकते हैं ये मशीन रूम का एक ब्लॉक डायग्राम है। अब इसको देख के भी दोस्तों आप पता लगा सकते हैं कि कौन कौन से कंपोनेंट्स, कौन कौन से डिवाइसेस होते हैं एक लोकोमोटिव में। लेकिन यहाँ पर दोस्तों काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि टेक्निकल टर्म्स में लिखी हुई हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं M R two, H B two, B U R two. अब इसको देख के आप कंफ्यूज हो सकते हैं या फिर इसका मतलब शायद से आप नहीं समझते हैं, लेकिन इसको दोस्तों हम आगे हम समझेंगे एकदम आसान तरीके से, एकदम डिटेल से और एकदम आसानी से आपको समझाऊंगा सारी चीज़ों के बारे में। सबसे पहले हम एक लोकोमोटिव का बेसिक समझते हैं। तो देखिए कोई भी दोस्तों लोकोमोटिव होता है वो करता क्या है, उसके ऊपर दोस्तों जो ओ एच ई बार होता है जिसमें कि इलेक्ट्रिक पावर सप्लाई आती है, जो कि पच्चीस के वी की यानी पच्चीस हज़ार वोल्टेज की single phase A C power supply होती है। तो लोकोमोटिव करता क्या है, इस पावर सप्लाई को रिसीव करके नीचे पहियों से कनेक्टेड जो traction motor होती है उनमें जो है दोस्तों ये पावर सप्लाई को भेज देता है, जिससे जो हमारी traction motor घूमती है और वो व्हील को घुमाती है और हमारा लोकोमोटिव फिर जो है आगे बढ़ने लगता है। अब देखिए आप traction motor के नाम से कंफ्यूज मत होइएगा। आप सभी लोगों ने अपने घरों में कभी ना कभी एक इलेक्ट्रिक मोटर का यूज़ ज़रूर से किया होगा पानी भरने के लिए, बट वहाँ पर जो वो मोटर होती है वो बहुत ही कम पावर की बेसिक सी मोटर होती है और वो सिंगल फेज पावर सप्लाई पर काम करती है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों हम जिस traction motor की बात कर रहे हैं वो एक three phase squirrel cage induction motor होती है। ये बहुत ही एडवांस और हाईटेक इंडक्शन मोटर होती है दोस्तों। अब इसके बारे में दो चीज़ें आपको समझने की बहुत ज़रूरत है। सबसे पहली चीज़ कि दोस्तों जो ये मोटर होती है ये जनरली दो से तीन हज़ार वोल्टेज के बीच में काम करती है। दूसरी चीज़, ये जो मोटर है तो ये ये थ्री फेज पावर सप्लाई पर काम करती है। अब देखिए जो ऊपर ओ एच ई वायर लगे हुए थे जिससे कि हमारा लोकोमोटिव पावर सप्लाई कलेक्ट कर रहा था, उसमें सिंगल फेज पावर सप्लाई आ रही थी, लेकिन जो हमारी traction motor है वो थ्री फेज पावर सप्लाई पर काम करती है। इस चीज़ को आप जरूर से ध्यान रखिएगा। अब एक लोकोमोटिव में दोस्तों काफ़ी सारे कंपोनेंट्स होते हैं, बट इसको आसानी से समझने के लिए मैंने जो है इन कंपोनेंट्स को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है, जिसमें से सबसे पहले दोस्तों traction devices. Means traction devices में कुछ ऐसे डिवाइसेस होंगे जो कि लोकोमोटिव को आगे बढ़ाने का काम करते हैं, दूसरे में दोस्तों कूलिंग कंपोनेंट्स, मतलब कुछ ऐसे कंपोनेंट्स होंगे जो कि लोकोमोटिव में जो डिवाइसेस यूज होते हैं उनको ठंडा करने के लिए काम में आते हैं। इसके बाद दोस्तों न्यूमेटिक कंपोनेंट्स या फिर न्यूमेटिक डिवाइसेस, ये दोस्तों ऐसे डिवाइसेस होंगे जो कि हमारे ब्रेकिंग से रिलेटेड या फिर ब्रेकिंग के लिए जो एयर हम स्टोर करते हैं उससे रिलेटेड कंपोनेंट इसमें देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ट्रैक्शन डिवाइसेस की। तो देखिए दोस्तों जनरली ट्रैक्शन डिवाइसेस में यहाँ पर चार डिवाइसेस होते हैं, जिसमें से पहला होता है traction transformer. अब देखिए traction transformer का काम क्या होता है, हम सभी जानते हैं कि जो ऊपर पेंटोग्राफ है उसमें पच्चीस हज़ार वोल्टेज की पावर सप्लाई आती है, लेकिन जो हमारी traction motor है वो जनरली दो से तीन हज़ार वोल्टेज के बीच में काम करती है। तो दोस्तों ये traction transformer ज़्यादा कुछ नहीं है, ये एक तरीके का स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर ही है, सिंगल फेज पर काम करता है। ये दोस्तों हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज में कन्वर्ट करता है, यानी कि जो ऊपर पेंटोग्राफ से पावर सप्लाई आ रही ओ एच ई वायर से पच्चीस के वी की, उसको ये स्टेप डाउन करता है, मीन्स उसके वोल्टेज को कम करता है और फिर आगे जो है बढ़ा देता है हमारे traction motor के लिए और भी अदर इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स के लिए। इसके बाद जो दूसरा डिवाइस होता है दोस्तों वो होता है traction converter. अभी देखिए हम सभी लोगों ने जाना था कि जो हमारी traction motor है वो थ्री फेज पावर सप्लाई पर काम करती है। तो आप समझ लीजिए कि traction converter एक ऐसा डिवाइस है जो कि सिंगल फेज पावर सप्लाई को थ्री फेज में कन्वर्ट करता है। और इसी के साथ साथ दोस्तों जो traction converter होता है ये हमारी traction motor की स्पीड को भी कंट्रोल करता है। कभी कभी हमने देखा होगा कि लोकोमोटिव जो हमारी ट्रेन है वो कभी चालीस की स्पीड चल रही होती है, कभी कभी साठ की पे चल रही होती है। तो वो दोस्तों जो स्पीड कंट्रोल की जाती है उस मोटर की, traction motor की, वो हम इसी traction converter के थ्रू करते हैं। अभी करते कैसे हैं इसके लिए दोस्तों एक डेडिकेटेड मैं वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल आप कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा कि आप इसके बारे में वीडियो चाहते हैं या नहीं। इसके बाद दोस्तों जो तीसरा कंपोनेंट होता है, अब ये इंजन के अंदर नहीं लगा होता है, इंजन के नीचे लगा होता है एक्सल पर, जिसको कि बोलते हैं traction motor. अब इसके बारे में तो हम अभी जान ही चुके हैं कि traction motor से ही जब ये रोटेट करती है तभी जो है हमारे व्हील्स जो है रोटेट करते हैं और हमारी ट्रेन आगे बढ़ती है। इसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट कंपोनेंट है वो है ऑक्सिलरी कन्वर्टर। अब देखिए ऑक्सिलरी कन्वर्टर एक प्रकार का कन्वर्टर ही है जो कि लोकोमोटिव में traction motor को छोड़ के बाकी अदर जितने भी कंपोनेंट्स होते हैं उनको पावर सप्लाई प्रोवाइड करता है। अब इसमें दोस्तों अलग अलग आउटपुट की पावर सप्लाई होती है, जिसमें से कुछ थ्री फेज पावर सप्लाई होती है और डी सी पावर सप्लाई भी होती है। इसके बाद दोस्तों हम जानते हैं अब कूलिंग डिवाइसेस के बारे में कि कौन कौन से कूलिंग डिवाइसेस होते हैं, कौन कौन से कूलिंग कंपोनेंट्स होते हैं और वो क्या काम करते हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने केवल एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर चार कूलिंग डिवाइसेस का नाम लिखा हुआ है, लेकिन एक लोकोमोटिव के अंदर दोस्तों बहुत सारे कूलिंग डिवाइसेस होते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं oil cooling unit, जिसको कि हम ओ सी यू भी बोलते हैं। अब देखिए दोस्तों जो हमारा traction transformer है और traction converter है वो बहुत ही हाई वोल्टेज पर काम करते हैं, तो उनका टेम्परेचर दोस्तों बढ़ जाता है, वो हीट गर्म होने लगते हैं। अब देखिए अगर हमने उस हीट को डिसिपेट करना है तो हमें यहाँ पर बहुत ही पावरफुल कूलिंग सिस्टम लगाना पड़ेगा। तो उसके लिए दोस्तों हम यूज़ करते हैं oil cooling unit का।
अब दोस्तों ये oil cooling unit में प्रॉपर रेडिएटर के जैसा सिस्टम होता है, ऑयल फ्लो होता है हमारे ट्रांसफार्मर और कन्वर्टर के थ्रू और फिर वो ठंडा होता है। अगर आप इसकी वर्किंग के बारे में जानना चाहते हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा, मैं इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। इसके बाद दोस्तों ओसीयू ब्लोअर, ये दोस्तों हमारी oil cooling unit का ही पार्ट है, ये दोनों एक ही साथ मिलकर काम करते हैं। इसके बाद traction motor blower, हम सभी जानते हैं कि जो traction motor होती है वो कंटिन्यूसली घूमती रहती है जब हमारी ट्रेन चलती है, तो उसको ठंडा करने के लिए हम अपने traction motor blower को काम में लेते हैं। इसके बाद दोस्तों एम आर ब्लोअर, तो ये यहाँ पर दोस्तों मेन कंप्रेसर ब्लोअर है उस मोटर को, उस यूनिट को ठंडा करने के लिए। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं न्यूमेटिक डिवाइसेस के बारे में, न्यूमेटिक कंपोनेंट्स के बारे में। अब एक लोकोमोटिव में दोस्तों अलग अलग प्रकार के न्यूमेटिक कंपोनेंट्स होते हैं, बट यहाँ पर मैं फिलहाल आपको कुछ एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर बता रहा हूँ। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर है मेन रिजर्वोयर। अब देखिए ये जनरली एक प्रकार का टैंक होता है जो कि हमारे जो है एयर को स्टोर करता है। हम सभी जानते हैं कि जो हमारी ट्रेन होती है उसमें एयर ब्रेक काम में लेते हैं, तो उसके लिए दोस्तों जो हमारा मेन कंप्रेशन एयर को जनरेट करता है, बनाता है, वो हमारे मेन रिजर्वोयर में जो है स्टोर की जाती है। इसके बाद दोस्तों होता है ऑक्सिलरी रिजर्वोयर। अब देखिए जो हमने अपनी एयर जो है मेन रिजर्वोयर में स्टोर की वो ऑक्सिलरी रिजर्वोयर में आती है, और इसी के बाद दोस्तों जब कभी हम ब्रेक लगाते हैं लोकोमोटिव से तो एयर जो है इसी से जो है ब्रेक सिलेंडर को जाती है और फिर जो हमारे ब्रेक जो है लगते हैं जैसे ही हमारा एयर प्रेशर ड्रॉप होता है। इसके बाद दोस्तों बेबी कंप्रेसर, आप सभी लोगों ने लोकोमोटिव के ऊपर एक पेंटोग्राफ को जरूर से लगा देखा होगा, तो वो भी दोस्तों उसके लिए जो एयर का प्रेशर प्रोवाइड करता है वो हमारा बेबी कंप्रेसर होता है, जो कि लोकोमोटिव के अंदर लगी एक बैटरी से ऑपरेट होता है। तो बस दोस्तों कुछ इस प्रकार से सारे कंपोनेंट्स थे। अगर आपको टॉपिक समझ आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर से कीजिएगा। अगर आपको कोई यहाँ पर डाउट या फिर सवाल रह गए हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे ट्रैक्शन पावर सर्किट के बारे में कि किस प्रकार से हम पेंटोग्राफ के जरिए पावर सप्लाई रिसीव करते हैं और कैसे कैसे वो किसके कंपोनेंट से होकर फाइनली हमारी traction motor तक पहुंचती है। तो फिलहाल इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं फिर किसी वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।